Hello friend, this side infotechajay. दोस्तों, आज के वीडियो में मैं Microsoft Word के बारे में बताऊंगा। इसमें हम केवल बेसिक नॉलेज के बारे में आज के वीडियो में बताऊंगा, जिसमें हम कोई भी सेंटेंस लिखा हुआ है उसको हम कैसे एडिट करते हैं और पेज की साइज़ को कैसे जानते हैं और पेज का ओरिएंटेशन कैसे चेक करते हैं, इसमें margin कैसे लगाते हैं, क्या है स्पेसिंग क्या होता है। आज की वीडियो में इस सारी चीज़ों के बारे में बताने वाला हूँ। ये इतना वीडियो जानने के बाद हम किसी भी जो है ऑपरेटर में, computer ऑपरेटर के लिए वर्क कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत एडिटिंग जो होता है इसमें हम इतने में सीख सकते हैं। तो हम सबसे पहले आते हैं, हम पहले इसमें हमने टाइप कर लिया है यहाँ पे the quick brown fox jump over the lazy dog. तो स्टार्टिंग में सबसे पहले हम चेक करते हैं हमारे पेपर का साइज़ क्या होता है। तो हम यहाँ पे जाएंगे, लेआउट में जाएंगे। लेआउट में जाने के बाद पेपर साइज़ में जाते हैं तो यहाँ पे हमारा जो साइज़ दिया हुआ है यहाँ पे हम देख सकते हैं कौन सी साइज़ है। यहाँ मोर पेपर साइज़ में जाएंगे तो यहाँ पे दिखा देगा कि हमारे इसके पेपर का विड्थ कितना, हाइट कितना है। जो पहला हमारा जो इससे लोवेस्ट वर्जन का होता था वर्ड, उसमें हमारा यहाँ पे लिखा होता था कि ए फोर साइज़ का पेपर है या बी फोर साइज़ का, इसमें जबकि यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, इसमें केवल इतना ही दे रखा है। तो इसका हम साइज़ जानने के लिए हम यहाँ पे गूगल पे भी हम यहाँ पे सर्च कर सकते हैं कि जो है हमारा बी फोर साइज़ कितना होता है, ए फोर साइज़ का पेपर कितना होता है, क्या साइज़ होता है। सर्च किया हमने ए ए फोर साइज़ पेपर, यहाँ पे देखिए एम एम में दे रखा है, यहाँ सेंटीमीटर में दे रखा है, हमको चाहिए इंच में, तो हम यहाँ पे इंच लिख देंगे तो यहाँ पे दिखा देगा हमारा ए फोर साइज़ जो है कितने इंच में होता है। Eight point three, eleven point seven inch में है। हम यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है एट पॉइंट फाइव और इलेवन इंच। अगर हम इसको देखेंगे तो ये हमारा जो है लेटर साइज़ का पेपर है, तो यहाँ से हम इसका साइज़ चेंज कर सकते हैं। और फिर आते हैं हम देखते हैं कि हमारा पेपर जो है हमारा लैंडस्केप में है या फिर प्रोटेक्ट में है। तो इसको हम चेक करने के लिए ओरिएंटेशन पे क्लिक करेंगे। ओरिएंटेशन में जाने के बाद प्रोटेक्ट एंड लैंडस्केप जो दिखा हुआ है ये हमारा डिपेंड करता है हमारा किस टाइप का मैटर हमको यहाँ पे लिखना है, कैसा करना है। तो यहाँ से हम ओरिएंटेशन चेंज करके प्रोटेक्ट करके हम इसको जो है ओरिएंटेशन देके हम अपने मैटर को सेट कर सकते हैं। ये हमारा पेज साइज़ हो गया, हमारा ये ओरिएंटेशन हो गया। अब यहाँ margin हो गया। Margin पे आते हैं, हमारा जो है ये जो हमारा इतना जो margin छोड़ रखा है हमने, यहाँ पे इतनी जगह छूटी हुई है और यहाँ पे इतनी जो जगह छूटी हुई है उसको हम देखेंगे कि मतलब जो है यही हमारा margin होता है। इसमें हम देखेंगे कितना कितना margin है। इसको margin अभी देखिए हमारा यहाँ रूलर नहीं शो कर रहा, उसको शो करने के लिए हम यहाँ व्यू पे क्लिक कर देंगे। व्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे रूलर पे क्लिक कर देंगे। रूलर पे क्लिक करते ही यहाँ पे देखिए हमारे पास एक ये रूलर आ गया है और ये रूलर आ गया है। और इसका हमको देखना चाहते हैं कि हमारा टॉप में कितना है, लेफ्ट में कितना है। इसको चेक करने के लिए हम जो है यहाँ पे होम में आएंगे, लेआउट में आएंगे। लेआउट में आने के बाद margin में आएंगे, कस्टम margin में आएंगे। यहाँ पे जो है टॉप में हमारा एक इंच छूटा हुआ, मतलब टॉप बॉटम लेफ्ट राइट में सारा जो है एक एक इंच छूटा हुआ है। तो हमारा ये जो डिस्टेंस है, डिस्टेंस है वन वन इंच है। अगर हम इसको हम नैरो कर देते हैं यहाँ पे, जो हमारा सबसे कम होता है top bottom bottom left right जो होता है आधे आधे इंच का होता है। इस पर हमने क्लिक कर दिया, देखिए आधा आधा इंच जो है ये कम हो गया और यहाँ पे हमारे टाइपिंग का मतलब जो जगह है वो हमारा कम हो गया है, जगह जो था वो बढ़ गया है, जो कम था दिख रहा था वो बढ़ गया है। ये देखिए पहले हमारा कैसा था, यहाँ पे यहाँ पे आते margin में हमारा नॉर्मल करते हैं, नॉर्मल में हमारा इतना था। अब यहाँ पे हम जो है नैरो करते हैं, नैरो करते ही हमारा देखिए ऐसा हो गया। अब आते हैं हम इसको एडिटिंग में, एडिटिंग मोड करने के लिए। जैसे हमको मान लीजिए हमारा यहाँ पे थोड़ा सा हमारा ये मैटर हम चाहते हैं कि थोड़ा सा bold दिखे, इसके लिए हम होम में आएंगे। यहाँ पे हम होम में आने के बाद यहाँ bold पे लिखा हुआ डायरेक्ट यहाँ bold क्लिक कर सकते हैं। अगर हमको इसको चाहते हैं थोड़ा सा जो फॉक्स लिखा हुआ है ये हमारा ये तिरछा हो जाए तो यहाँ italic क्लिक कर देंगे तो तिरछा हो जाएगा। अगर हम चाहते हैं कि ये ब्राउन जो लिखा हुआ है इसका अंडर underline करना है तो यहाँ पे यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ underline हो जाएगा। मान लीजिए इसमें हमने गलती से टाइप कर दिया दी, टी एच ई दी। अगर हम इसको चेंज करना है तो इसको हम यहाँ से ए बी पे जो लिखा हुआ मान इस पर क्लिक करेंगे तो कहीं कहीं आपने देखा होगा इस तरीके का कट निशान लगा होता है कि हमारा ये चीज़ नहीं होता है, हमको इस तरीके का नहीं चाहिए। जैसे आपने गूगल में सर्च करेंगे तो वहाँ पे बहुत सारी जगह पे ऐसे मान लीजिए अपनी स्पेलिंग मिस्टेक हो गई या फिर उसकी स्पेलिंग उसमें मैच नहीं हो रही, तो वहाँ पे इस इस तरीके का आपको मिल जाएगा। तो अब इसमें हमने ये चीज़ हमारी हो गई। अगर हमको जैसे फार्मूला लिखना होता है, यहाँ पे हमने एच लिखा, यहाँ टू लिखा और यहाँ पे ओ लिख दिया, और यहाँ पे हमको टू को नीचे लिखना है तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है सुपर स्क्रिप्ट, सब स्क्रिप्ट लिखा हुआ है। इसका shortcut command control plus equal to लिखा हुआ है यहाँ पे। अगर हम इस पर क्लिक कर देते हैं तो हमारा देखिए यहाँ पे आ गया है। अगर हम इसी को स्क्वायर में लिखना चाहते हैं, यहाँ पे सब सुपर स्क्रिप्ट है, control shift plus, control shift plus का चिन्ह आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे अगर हम इसको करेंगे तो हमारा जो है इस पर सुपर स्क्रिप्ट लग जाएगा। अब मान लीजिए हमें इसमें थोड़ा सा कोई कलर चेंज करना है तो इसको हमने सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हमने कलर चेंज कर दिया। ये हमारा बेसिक फॉर्मेटिंग हो गया। अगर हम इसको इसमें से कोई चीज़ का साइज़ बढ़ाना चाहते हैं, इसको हमने सेलेक्ट कर लिया, यहाँ से हम साइज़ बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे डायरेक्ट यहाँ पे हम क्लिक करके यहाँ पे हम पॉइंट अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं, ग्यारह बारह चौदह जो भी करना है। यहाँ पे हम क्लिक करके डायरेक्ट ऐसे हम बढ़ा सकते हैं, यहाँ से घटा सकते हैं। अब आते हैं इसमें जो है चेंज केस पे। चेंज केस अगर मान लीजिए हम इसमें कौन सा फॉर्मेट लगाना है कि मतलब हमको इसमें सब सारे वर्ड छोटे में चाहिए, सेंटेंस केस में चाहिए, लोअर केस चाहिए, सारे अपर केस चाहिए, या टोगल केस चाहिए, टाइटल केस चाहिए।
उसके लिए हम यहाँ पे चेंज केस का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे हम चेंज केस में आएंगे, यहाँ पे इस पर हम क्लिक करेंगे चेंज केस। सेंटेंस केस मतलब जो होता है कि मान लीजिए सारा मैटर हमने सेलेक्ट कर लिया, इस पर हमने क्लिक किया सेंटेंस केस। तो सेंटेंस केस करने के बाद हमारा देखेंगे तो यहाँ पे केवल एक सेंटेंस जो फुल स्टॉप है, फुल स्टॉप के पहले बीच में कोई भी वर्ड कैपिटल लेटर नहीं होगा, इसमें केवल पहला अक्षर जो कैपिटल लेटर है, ये हुआ। ऐसे ही अगर हम इसको हम सेलेक्ट करते हैं, लोअर केस करते हैं, लोअर केस में सारा स्मॉल हो जाएगा और यहाँ पे अपर करते हैं तो सारा अपर केस हो जाएगा। यहाँ पे कैपिटल ईच वर्ड मतलब पहले हमारे यहाँ टाइटल केस होता था, अब इसमें चेंज करके कर दिए कैपिटलाइज ईच वर्ड, मतलब कि सारा सारे वर्ड का पहला अक्षर जो कैपिटल होता कैपिटल होगा, देख लीजिए। अब इसमें हम करते हैं टोगल केस। टोगल केस में वर्ड का पहला अक्षर जो है स्मॉल होगा, बाकी सब बड़ा होगा। ये रहा आज का हमारा फॉर्मेटिंग। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में आपको पैराग्राफ सेटिंग करने के बारे में बताऊंगा। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.